गन्ने की प्रति क्वेंटल 340 पेमेंट नहीं मिलने से खफा किसानों ने गन्ना संगर्ष समीति की अकुवाई में इंदरी के भात्सो शुगर मिल पर कल से चल रहा धरना आज मुख्य मंत्री से फोन पर आश्वाशन मिलने के बाद समाथ हो गया आज के धरने में भारती किसान संग के संगठन मंत्री सुरेंदर सिंग मोके पर पहुँचे और सभी किसानों के बीच सुरेंदर सिंग ने मुख्य मंत्री मनोहर लाल से फोन पर बातचित की और गन्ना संगर्स समीती परधान रामपाल चहल से भी मुख्य मंत्री की बातचित करवाई किसान नेताओं के नुसार मुख्य मंत्री मनोहर लाल से फोन पर बाचित कर सोमवार या मंगलवार को गन्य की पूरी पेमेंट मिलने से आश्वासन पर किसान धर्ना परदर्शन सी उठी और मेल में गन्य तुलाई शुरू करवाई इस मोके पर इंदरी स्जीम सुमित सिहाग तहसीलदार दरपन कामबोज वथाना प्रभारी सुरेंदर सिंग पूलिस बल के साथ मोके पर पहुचे गन्य संगर से समीती प्रधान रामपाल चेहन ने बताया कि मील की और से किसानों को गन्य की पेमेंट 295 रुपे प्रतिक विंटल दी गई जिससे किसानों में भारी रोश है किसान शुक्रवार दोपहर से शुगर मील काटा बंद करके मील गेट पर धरने पर दरशन पे बैठे थे चेहन ने कहा कि भारते किसान संगठन मंतरी सुरेंदर सिंग शनिवार दोपहरबाद धर्ने पर पहुचे और उन्होंने किसानों से बाचित कर मुखे मंतरी मनोहलाल से बाचित की और मैंने भी CM साब से बाचित की, बाचित में CM ने कहा कि कैन का हैड अपने किसी निजी काम से बाहर गया है, कल रविवार है सुमवार को मिल को चिठी लिख देंगे और आपको गन्ना का पूरी पेमेंट दी जाएगी हमें विश्वास है CM SDM सुरेंदर सिंग के आश्वासन पर धरना खत्म करते हैं भारते किसान संगठन मंतरी सुरेंदर सिंग ने कहा कि मुझे सूचना मिली कि किसान शुगर मिल में परिशान हो रहे हैं गन्ने की प्रतिक कौंटल 295 रुपे पेमेंट किसानों को दी जा रही है जबकि गन्ने का रेट 340 रुपे कौंटल है मुझे काफी दुख हुआ मैं किसानों के धरने पर पहुचा धरना परदर्शन पर पहुचकर मुख्य मंतरी से बाचित करवाई सुरेंदर सिंग ने कहा कि सीम सहाब ने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए था 340 का रेट है अगर मिल बकाया पैसा नहीं देगा तो सरकार देगी हर कीमत पर देगी ऐसा आशवासन सीम ने मुझे फोन पर दिया उसके बाद हमने बैठ कर SDM महोदे को बुलाया उनकी उपस्थिती में यह नीने सुनाया मंगलवार को किसानों को पूरी पैमेंट दी जाएगी यह आशवासन दिया गया SDM सुमित सिहाख ने कहा कि गन्ना संगर से समीथी वक किसान गन्ने की पूरी पैमेंट करवाने के लिए धरने पर बैठे थी किसानों की मांग थी कि हमें गन्ने की पूरी पैमेंट दी जाएगी अगर मिल परशासन ऐसा नहीं करता है तो कड़ी कारेवाही करेंगे जो आशवासन दिया गया है इंदिर से सवधाता आमित कुमार की रिपोर्ट देखे यहां पर किसानों के साथ अन्याय हो रहा था पूरे रियन एमेंट 340 की रेट में रहा था और पिकाड़ जी सुगर मिल 255 मगी दे रहा था इसको लेकर किसानों ने कल डाई बज़े दर ना रख दिया मील बंद कर दिया और अभी तक दोबारा डाई बज़ गया है अब जाका हमारा फैंसल हो आया सुरेंदर जी जो परचार मंत्रियां किसान संग के उन्होंने बात कराई सीम साब से तसीलदार साथ एश्डियम साब आये इन्होंने आसवासन दिया तो अभी हम खुस हैं इन्होंने काया कि आप तो सोमवार या मंगलवार को 344 के रेट में रह रख जेगा आपका जो आतराज कर रहे थे कि हमें कन्ने की पेमेंट 295 रुपे के हिसाब से मिल रही है मिल वाले उनम skirt 295 के आहिए निंदर थे ज़िखने तो उनकी कि के यह हमें की फोरी 304 के प्रूस कूले की जाती बोडिया थे लेकिन किसानों किसानों जो शंगर्ज किया वह इसी बात बैठा कि हमें 345 के इसाब साथ की जाने जी यहां पर पेरे आने से हैं पूर्द यहां पर हमारे किसीदा साथ यहां आए जो सीजन में किसानों के इत में मैंनेजमेंट को लेनी चाहिए उसमें विस्तार से मैंनेजमेंट के साथ जड़जा की जाईगी और आश्वासन देता हूंकि किसान यहां प्रेशान है 295 की पैमेट हो रही है 340 का MSP है तो मुझे बहुत बुरा लगार मैं यहां पहुंचा तो मैंने बात की किसानों से फिर मैंने मुख्यमंत्री से बात की यहां नहीं होना चीज़ था अगर मील नहीं देगा तो सरकार देगी हर किनमत पे देगी ऐसा मुख्यमंत्री ने अस्वासन मुझे दिया उसके बाद फिर हमने मीटिंग करी यहां के प्रसासन से फिर हमने अश्टियम महोद्या को गुलाया कि उनकी उपर सीती में यह एक निरिने सुनाया जाए और उसका मंगलवार को यह काम पूरा हो जाएगा ऐसा हमने विश्वास अगर नहीं होगी यह पूरा विश्वास है JBD Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Raj Gharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, century air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties, Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सुब्सक्राइब करें हैन्यवाद